हाँ जी दोस्तों नमस्कार एलेक्ट्रिकल ग्यान में आप सबका स्वागत है इससे पहले हमने सीरीज पैलन सरक्ट कुछ देखे थे जो की सिंपल थे बिल्कुल अभी यह कैसा सरक्ट जो देखे यह जो कॉश्चन लिया गया है यह आपकी बील्थ रेजा बुक में से लिया हमेंड़ा स्वाइब होते हैं तो उनकी श्येप के इसाफ से हमें अंदाज्जा लगा लेते हैं कि यह जो रिस्ट्रंस है मेरे यह आपसमें सीरीज यहाँ पैल रहाए कि यह सीरीज है जीन पैलने क्या होता है कि वो क्या करता है एक्जामीनर कि अपने तरफ से नों श्यप पर देखो यह 12-4 बाराओं रिजिस्टन्स यह आपस में कैसे जुड़े हैं इनके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको इस चीज़ का ध्यार रखना है कि माल लीजिए उसने कहा है कि रिजिस्टन्स निकाली है एकूइलेंट रिजिस्टन्स निकाली है across the R, A, B A और B टर्मिल के रिजिस्टन्स निकाली है सबसे पहले तो हमने यह चीज़ देखने हैं कि किस टर्मिल के across रियस्टन्स निकाली है क्योंकि किसी एक सरक्ट की करने दो कि करने गोंपने से आभे दो कि इए सबसे पहले तो आपको क्या करने जो दो पॉइंट्स के यहाँ पर इन्होंने पुछी है जिन्होंने रिजेस्टनस पुछी है वहाँ पर अपनी तरफ से अजियूम कर लीजिए कि एक बोल्टे सोर्स लगा हुआ होगा जिसका एक टर्मिनल पॉस्टिव तर्मिनल लंग लेगा तो यहां पर यह द्यार रखनी है कि इस resistance को मैं एंड तक नहीं छेड़ूँगा जब तक मेरी सारी यह जो रिजिस्टनसिज हैं यह मेरी calculate ना हो जाएं तो देखिए हम सरक्ट को वहां से पकड़ेंगे जहां से यह सरक्ट बिल्कुल असाम देखें जैसे देखिए यह जो रिजिस्टनसिज हैं हम देखते हैं कि parallel में parallel की निशानी क्या होती है कि दो रिजिस्टनसिज अगर इनके दो सिरे एक तरफ और दूसरे रहते सिरे एक तरफ जुड़े हुए हो तो इसको मैं बोलता हूं parallel सरक्ट तो ऐसा combination मुझे देख रहा है यहां पे देखिए यह प्लस 12 आपस में parallel में आगी तो उसका जो फार्मूला होता है मेरा equivalent वो क्या होता है आरवन मल्टिपलाई वाई आटू अगर रिजिस्टनसिज मेरी parallel में हो तो वो आरवन प्लस आटू तो यह आ जाएगा मेरा 12 मल्टिपलाई वाई 12 डिवाइड वाई 24 तो यह मेरा आगया टोटल रिजिस्टनस निकानने के लिए parallel अगर वो सेम है रिजिस्टनस और नो तो जो भी मेरी रिजिस्टनस है डिवाइड मैं करूंगा मैं जितनी भी नब्राव मेरी ब्रांचीज है अगर suppose करो मेरे पार रिजिस्टनस होती आर आर यहां पे आर आर और आर तो इसका नो ओम और नो अगर इन दोनों को फिर इन दोनों को पहले इन दोनों को जो अंसर आजाएगा फिर इन दोनों को करूंगा जहां फिर हम सिद्धे कर सकते हैं कि नो एक ब्रांच की रिजिस्टनस डिवाइड बै जितनी नंब्राव ब्रांच चीज है ठीक है अगर यह चार ह तो देखिए इन दो पॉइंट्स को इन दोनों पे अगर इन दोनों को मैं डिलीट कर दूँ इन दोनों की जगह पे सर्फ और सर्फ पे एक अरगे मेरी नहीं जिसका अरगेस्ट्स है मेरा छेयों अब देखो छेयों के बाद छेयों के बाद अभी ये दोनों ये को ये दोनों इसके दोनों सिरे यहाँ पे चुड़े हैं और इसके दोनों सिरे यहाँ पे चुड़े हैं तो ये 12 और 12 ये भी मेरा 6 या गया थे इन दोनों की जगा मैं यहाँ पे लिख सकता हूं 6 ओम तो यहां तक तो मेरा circuit बन गया अभी देखो आगे क्या कर रहा है हमें आगे देखो यह और यह यह बारा और यह 6 यह बारा और यह 6 यह आपस में parallel में हैं तो मेरे पास इन दोनों को मैं करूंगा 12 और 6 देख्यों क्योंकि यहां पर इसके दोनों सिरे आपस में जुड़े हैं और बाकी रहते सिरे भी आपस में जुड़े हुए है तो यह तो यह मेरा आ गया 12 multiply by 6 divided by 12 plus 6 तो यह मेरा आ गया नीची आ गया मेरा 18 तो यह आ गया 3 तो यह आगे आ जाएगा फोरोम तो यह मेरी रिजस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट अगर यह 8 होम की liftкое दिए सीरीस में तो इन दोनों की जगापे मैं बना लूंगा 8 ओम करते है जो पैरल में यहां पर जुड़े में जब वह जाते हैं टोनों यहां पर आपके वहता बाएखा दिए किसिके एक बार्च की использовать तो इसका अंसर आ गया, यहां तक, यहां तक मेरा अंसर आ गया, चार ओम की रिश्नस आ गये, ठीक है, जी, चार ओम, अभी देखना है A और B, ठीक है, अगर आपने यह वोल्टे सोर्स ना माना होता, तो देखे, यह आपको सीरीज में देख सकता था, पट अभी voltage source माना हो देखो, तो ये टर्मीनल और ये टर्मीनल दोनों जुड़े होगे हैं, ये टर्मीनल और ये टर्मीनल तो ये आगे constellation मेरी डोन चाहिए js are reputation क्योंकि ये दोनों अपस में parallel में जुड़े होगे थाई ये dotjam सरक्ट था इसके बाद एक दो सरक्ट और सॉल्व करने के लिए तो अगर आपका भी कॉश्ट हो जो आपसे ना सॉल्व हो रहा हो अभी तक जितना भी हमने टॉपिक है तो प्लीज मुझे जुरूर सेंड कीजेगा मैं कोशिच करूँगा कि आपके इस कॉश्ट का हल निकाल क जल्दी है जल्दी आप तक पहुंचा सको ठीक है जी थैंक यू वेरी मच मेरी अगली वीडियो देखने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक यू वेरी मच